दोस्तों आपने अलग-अलग तरह की मचलियां देखी होंगी या उनके बारे में सुना होगा लेकिन आज मैं आपको एक ऐसी मचली दिखाऊंगा जो की पानी में तहर ही नहीं सकती है इस मचली का नाम रेड लिंब बैड फिश है ये वेर्ट सक्रिय चल 10-20 फिट की गहराई पर पाया जाता है इस पर जाती की मचलियां गैलापागोस, डीप समू और पेरू के आसपास की छेदरों में पाया जाती है ये मचली पूरी दुनिया में एक मातरी ऐसी मचली है जिसके होट इतने गहरे और चमकीले है इस मचली को अच्छा तहरा की नहीं माना जाता है ये मचली अन्या सब भी मचली की तरह पानी में तहर ना तो चाती है लेकिन अजीबो करीब सरीर की संग्रचने की विज़से तहर नहीं पाती है इसलिए ये मचली समूदर तल पर चलती है आज तक वैग्यानिकों को ये नहीं पता जल सका है क्या कि बैट फिश के होट इतने ज़ादा लाल क्यों होते हैं लेकिन कुछ वैग्यानिकों का कहरा है कि होट के गहरे रंग का यूज मेल फीमेल बैट फिश एक दूसरे को एट्रेक्ट करने के लिए करते हैं बैटफिस के पास एलिजम नामक एक ऐसा बड़ी पार्ट होता है जो बैटफिस को सिकार करने में सबसे ज़ादा हेल्प करता है एक हेल्दी बैटफिस की एज 10-12 साल हो सकती है